भारतीय किसान यूनियन भानू के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री से किसान आयोग का गठन करने की मांग की है। इसके साथ ही किसानों के कर्ज को माफ करने की मांग किसान नेताओं ने उठाई। जिला मुख्यालय पर भारतीय किसान यूनियन के कार्यकर्ताओं ने इसको लेकर प्रदर्शन किया। भारतीय किसान यूनियन के पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं का कहना है कि भारतीय किसान यूनियन ने भाजपा को खुला समर्थन दे रखा है। उसके बाद भी किसानों के हित में किसान नेताओं ने जो मांग की है, भाजपा सरकार उनको पूरा नहीं कर रही। किसानों को दुर्घटना में एक करोड़ रुपए का मुआवजा मिलना चाहिए। किसानों की समस्या हल करने के लिए किसान आयोग का गठन होना चाहिए।
देखिए, हमारे ज्ञापन भारतीय किसान भानु के किसानों की समस्या को लेकर लगातार चलते रहते हैं। अब हमारा प्रदेश स्तर पर जो अभियान चल रहा है प्रदेश व्यापी ज्ञापन देने का, उस संदर्भ में आज हम लोग यहाँ जिला अध्यक्ष जयवीर सिंह, डॉक्टर जयवीर सिंह के नेतृत्व में आज ज्ञापन देने के लिए आए हैं। जिलाधिकारी महोदय को प्रधानमंत्री के नाम संबोधन ज्ञापन दिया है, जिसमें किसानों की समस्याओं को लेकर ज्ञापन है, जिसमें किसान आयोग की गठन की मांग है, डीएपी खाद और तमाम तरह के कर्जे किसानों के ऊपर लदे हुए उस संबंध में ज्ञापन दिया। अगर हमारी समस्या समाधान नहीं होता फिर हम तांडव करने का काम करेंगे।
आज हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ठाकुर भानु प्रताप सिंह जी के आदेश अनुसार पूरे देश भर में डीएम साहब को ज्ञापन दिया गया है, जो कि हमारी भारतीय किसान यूनियन भानु की जो चार सूत्री मांग है, जिनमें किसान संगठन आयोग का गठन होना चाहिए और किसानों का पिचहत्तर साल से जो शोषण हो रहा है वो कर्जा मुक्त होना चाहिए, जो किसानों के ट्यूबवेल हैं उनकी बिजली माफ़ होनी चाहिए। ऐसी मांगों को लेकर आज डीएम साहब को ज्ञापन दिया गया है।
जय जवान जय किसान। मेरा नाम सतीश चंद तोमर है। मैं राष्ट्रीय महासचिव हूँ भारतीय किसान यूनियन भानु का। राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री भानु प्रताप सिंह जी के कहने पर देश भर में ज्ञापन चलाए गए हैं। किसान आयोग के गठन के लिए हमारा मुख्य मुद्दा है किसान आयोग का गठन हो, उसमें किसान आयोग में जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हो वो किसान हो, उसमें सदस्य हो वो किसान हो, राजनेता न हो। और दूसरी किस, किसानों को बिजली जो है फ्री मिली जाए, ट्यूबवेल की सिंचाई के लिए पानी फ्री मिला जाए और सिंचाई के लिए जो बिजली है वो भी मुफ्त जो है मिली जाए। और किसानों पर जो पिचहत्तर साल से गलत नीतियों के कारण जो कर्जा हुआ है, संपूर्ण कर्जा माफ़ किया जाए।
भारतीय किसान यूनियन के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं को इस बात का भारी मलाल है। भारतीय किसान यूनियन ने मोदी सरकार को खुलेआम अपना समर्थन दे रखा है। इसके बाद भी किसानों के हित में जो मांग रखी गई है, सरकार उन्हें पूरा नहीं कर रही है। किसान आयोग गठित होने के बाद किसानों की तमाम बड़ी समस्याओं का निराकरण होगा। किसानों को दुर्घटना में मिलने वाली मुआवजा राशि ऊंट के मुंह में जीरे के समान होती है, इसीलिए उसे बढ़ाकर एक करोड़ रुपए कर देना चाहिए। किसानों पर चले आ रहे कर्ज को माफ कर देना चाहिए। इन मांगों को लेकर किसान नेताओं ने जिला मुख्यालय पर प्रदर्शन किया। Sea News के लिए मनीष जैन की रिपोर्ट।